नमस्कार, एनडीटीवी की इस विशेष प्रस्तुति में आप सब लोगों का स्वागत है। मैं हूं Sanket Upadhyay. आज से पांच साल पहले एक नारा दिया गया जिसमें कहा गया सबले बढ़िया छत्तीसगढ़िया। एक उम्मीद की गई इस नारे से जो सरकार पांच साल पहले आई थी कि एक सेंस ऑफ प्राइड, गौरवान्वित महसूस करें लोग Chhattisgarh के। अब राजनीतिक रूप से इसको अलग तरीके से देखा जाता है कि वर्चस्व कायम करने की कोशिश है या वाकई एक एक गर्व का भाव उत्पन्न करने के लिए किया, लेकिन पिछले पांच साल में कितना गौरवान्वित महसूस किया है Chhattisgarh ने, कितना काम हुआ है Chhattisgarh में, और क्या है Chhattisgarh के Congress के जो फेस हैं उनका रिपोर्ट कार्ड। तो हमने सोचा इसका सबसे बढ़िया तरीका है कि उनको आमंत्रित करें और उन्हीं से पूछ लें कि वो किस तरीके से इन सब चीज़ों को देखते हैं। मैं स्वागत करना चाहता हूं मंच पर Chhattisgarh के मुख्यमंत्री Bhupesh Baghel.
Thank you
Bhupesh ji, आपका बहुत बहुत स्वागत।
जी, धन्यवाद।
आपके तमाम इंटरव्यू हम लोगों ने किए हैं और जो पहला इंटरव्यू था जब एक साल हुई थी आपकी सरकार को, तो एक नारा आपने दिया था और वही मेरा पहला सवाल है आपसे, नरवा गरवा गुरवा बाड़ी। इसके आगे भी एक लाइन थी जो मैं माफी चाहता हूं मैं भूल गया, <laughs> आप याद दिला दीजिए।
और उसका पहले का लाइन है, Chhattisgarh के चार चिन्हारी नरवा गरवा घुरवा बारी एला बचाना है संगवारी।
हाँ, जी, अब हाँ, अब नरवा हो गया छोटी रिवर्स, रिवुलेट्स जिन्हें कहते हैं, गरवा हो गया कैटल, गुरवा हो गया काउडंग, और बाड़ी हो गया आपका किचन गार्डन, वो घर के पीछे का जो आंगन है। ये आपका एक फोकस एरिया रहा था। अब पांच साल पूरे होने को हैं, मैं ये जानना चाहता हूं कि आज से पांच साल पहले Bhupesh Baghel ने ये जो एक नारा दिया और इस पर काम करना शुरू किया, एक एक करके अगर आप हमको ये बता सकें कि पिछले पांच साल में इन इन चीजों पर कहां पाते हैं आप अपने आप को और आपकी सरकार।
देखिए, जो वर्तमान जो समय के जो सवाल हैं उसका उत्तर इसमें निहित है। सबसे पहली बात यह है कि पूरे देश और दुनिया में पानी के लिए लड़ाई लड़ी जा रही है और लगातार जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ रही है और आवश्यकताएं बढ़ती जा रही है, वैसे वैसे पानी की कमी होती जा रही है। तो उसको एड्रेस करने के लिए हमने नरवा कार्यक्रम लिया और अभी तक के लगभग तेरह हज़ार नाले हमने रिचार्ज किए हैं। और मैं भेंट मुलाकात कार्यक्रम में हर विधानसभा गया हूँ, वहाँ किसानों से भी बात किया, आ, महिलाओं से भी बात की, अधिकारियों से भी फीडबैक लिया। और ये है कि इन नालों के जहाँ जहाँ हम लोगों ने आ, ये नाल नरवा प्रोजेक्ट लिया है, उसमें सात सेंटीमीटर से लेके सत्तर सेंटीमीटर तक के वाटर रिचार्जिंग हुआ है। और उसके कारण से जो नालों के किनारे जंगलों में आप देखेंगे तो वहाँ हरियाली बढ़ी है, वहाँ पेड़ पौधे के साथ साथ फिर जो वन्य पशु है उसमें वृद्धि हुई है, तो उसका लाभ निश्चित रूप से मिला है। और ख़ासकर जो वनांचल में रहते हैं वहाँ के किसान हैं, उसमें नाले से पानी लेकर या ट्यूबवेल कराए हैं तो वाटर लेवल ऊपर आया है, उसके कारण से एक फसल बचाने में सफल रहे, दूसरी फसल भी लेना शुरू कर दिया है। तो ये हो गया हमारा नरवा प्रोजेक्ट। दूसरा गरवा, जिसमें ये है कि देश में खूब राजनीति हुई और उसका भी समाधान हम लोगों ने ढूंढा। हालांकि अन्य सरकारों ने भी इसका समाधान ढूंढ रहे हैं या ढूंढे, उसमें गौशाला बनाए, गौशाला में हुआ कि सरकार से अनुदान मिली और गायें दुबली होती गई और गौशाला चलाने वाले मोटे ताज़े होते गए। तो उसका समाधान हम लोगों ने ढूंढा और उसमें करीब साढ़े दस हज़ार पंचायतों में हमने गौठान का निर्माण किया और उस गौठान के माध्यम से लगभग एक लाख छप्पन हज़ार एकड़ हमने सुरक्षित की और उसमें निर्माण कार्य भी कराए और वहाँ गोबर खरीदी की व्यवस्था की और साथ ही आ, गोबर के साथ साथ उसमें गोकाष्ठ भी बना रहे हैं, गमला दिया ये तो बना ही रहे हैं। अब हम उसे प्राकृतिक पेंट भी बना रहे हैं गोबर से। अभी तक के दो लाख लीटर उसका उत्पादन हो गया है और वर्मी कंपोस्ट हम लोग बनाए हैं, तो उसमें मतलब गोबर खरीदी एक एक माध्यम हुआ, लेकिन उससे बहुत सारी चीज़ें हम लोग निर्माण कर बिजली भी उत्पादन शुरू कर दिया। उससे फ़ायदा ये हुआ कि जो मवेशी जो खुले में घूमते थे उसमें बेशक कमी आई है। ये नहीं कह रहा हूँ मैं कि पूरा समाप्त हो गया है, आपको सड़कों के जानवर नहीं दिखेगा ऐसा मैं दावा नहीं करता, मिलेंगे, लेकिन उसमें संख्या में बहुत कमी आई है। दूसरा जो फसल चराई होता था खुले में जानवर होने के कारण से, उसमें बहुत कमी आई है। तो एक फ़ायदा किसानों को हो गया, दूसरा एक्सीडेंट का हो गया, तीसरा ये है कि उससे करीब दो लाख महिलाएं जो गौठान में काम कर रही हैं, तो गौठान में केवल वर्मी कंपोस्ट और गोबर वगैरह मतलब प्राकृतिक पेंट नहीं बना रहे हैं, बल्कि उससे और जो दूसरे एक्टिविटीज़ भी हमने शुरू किया, जैसे मुर्गी पालन शुरू किए, कई जगह सुअर पालन भी कर रहे हैं, कई जगह गाय पालन कर रहे हैं और उसके बाद मछली पालन कर रहे हैं। तो बहुत सारे एक्टिविटीज़ उस गौठान में हम लोगों ने शुरुआत की, तो दो लाख महिलाओं को उससे रोज़गार मिला है। तीसरी बात जो है, ये जो गोबर खरीदने से फ़ायदा ये हुआ कि सड़कों पे जो गोबर दिखाई पड़ता था अब वो दिखाई नहीं पड़ता, क्योंकि उसे दो रुपये किलो में खरीद रहे हैं, वो कीमती हो गया है। मतलब पहले ये होता था गुड़ गोबर हो गया, अब मामला <laughs> मामला अब दूसरा हो गया है।
किचन गार्डन से अर्थ ये है कि देखिए पूरे कुपोषण से सब पूरी दुनिया में लड़ाई हो रही है, बच्चे कुपोषित हैं, महिला एनीमिक है, तो किचन गार्डन के तरफ हम लोगों ने उसे बढ़ावा दिया। करीब दो लाख किचन गार्डन हम लोगों ने बनाए, तो हरी सब्जियां मिलना मिलने लगा। तो निश्चित रूप से हमारे जो इसमें कुपोषण में भी कमी आई है। तो ये जो आज के समय के जो सवाल हैं उसको समाधान ये नरवा गरवा घुरवा बाड़ी के रूप में हम लोगों ने।
लेकिन बघेल साहब देखिए, ये सारी वो चीज़ें हैं जो कि पहले से ही होती रही होंगी। जैसे कि किचन गार्डन तो ऐसा नहीं है कि अभी पाँच साल पहले ही प्रक्रिया शुरू हुई है, इससे पहले भी लोग किचन गार्डन रखते होंगे, बाड़ी, अपने कैटल का भी ध्यान रखते होंगे, यानी कि गरवा, नरवा का भी ध्यान सरकारें आपसे पहले दावा करती होंगी कि वो रखती हैं। तो फिर ऐसा आपने आकर के क्या विशेष किया है जो कि पहले से अलग है?
बहुत बढ़िया सवाल। आ, ये हमारी परंपरा में रही है और जब जब इसको हम इससे अलग होते गए हैं हमको नुकसान हुआ है। जैसे हमारे गांव में गौठान सैकड़ों साल से दहीहान का गौठान के हमारे परंपरा रही है। गांव वाले सब इस व्यवस्था को संचालित करते थे कि रथ यात्रा के दिन आपको सबको लाठी पकड़ लेना है, मतलब चरवाहा है वो अपना काम शुरू कर देगा। तो वो बंद हो गया था। क्यों? कि गौ पालन है वो महंगा हो गया। पहले जितने बड़े किसान हैं उसके यहाँ बहुत सारे जानवर होते थे, खेती में बैल की आवश्यकता पड़ती थी, दूध की आवश्यकता पड़ती थी। अब क्या है, पैक्ड सब आ जाते हैं डेयरी से दूध, तो वो भी हो गया। दूसरी बात यह है कि जानवर मवेशी पालना महंगा हो गया और इसी कारण से आज जो परिस्थिति बनी है, जितने सक्षम लोग हैं उनके पास अब जानवर नहीं है। उनके जो गौशाला है उसमें जो चूहा है ना वो कबड्डी खेल रहे हैं। जिनके पास कोई ज़मीन नहीं है उनके पास मवेशी है। तो ये एक विसंगति है कि जिनके पास ज़मीन है तो उसको चारा की भी व्यवस्था कर लेता था, लेकिन कि जिसके पास अब ज़मीन नहीं है उसके पास अब मवेशी है, तो ये बड़ा विसंगति है। और इसके कारण से होता क्या है कि जब दूध दूहना उस समय गाय गाय तो ईमानदारी से आ जाती है सुबह शाम, लेकिन दूध दूहने के बाद उसको फिर हकाल देते हैं, वही फिर खेतों में दिखाई देता है, वही सड़कों में दिखाई देता है। दूसरी बात यह है कि आज आधुनिकीकरण के होने के कारण से, मशीनीकरण होने के कारण से जितने भी आ, खेती में जो बैल की ज़रूरत पड़ती थी, आज उसकी आवश्यकता नहीं, क्योंकि उसके स्थान ट्रैक्टर ले लिया है और बहुत हार्वेस्टर ले लिया, बहुत सारी जो मशीन है वो ले लिए, तब उसकी आवश्यकता रही नहीं। तो ऐसे में ये जो जो मवेशी है वही फिर आवारा पशु के रूप में हम लोग देखते हैं और वो हमारे लिए एक समस्या के रूप। तो उसके समाधान के लिए पहले भी गोबर से कंपोस्ट बनाया जाता था, लेकिन व्यक्ति के रूप में बना बनाते थे, किसान अपने लिए बनाते थे। लेकिन अब इसको सरकार ने क्या किया कि दो रुपये किलो में खरीदी शुरू किया। कभी गोबर को इस प्रकार से खरीदी पहली बार हुआ है।
आप कंपोस्ट खाद खरीदने के बाद तो सुन सकते हैं, लेकिन गोबर खरीदने के बाद है वो ट्राली में होता था, अब किलो में होता है। दोनों में बहुत अंतर है। और दूसरी बात यह है कि वर्मी कंपोस्ट अभी तक के देखिए हम लोग करीब इकतीस लाख क्विंटल वर्मी कंपोस्ट बना चुके हैं और करीब चौबीस पच्चीस लाख क्विंटल खेतों में छिड़काव कर चुके हैं। तो जो आज आप कहते हैं ना कि हमारे जो अनाज है, हमारे फल सब्जी है, वो शुद्ध होना चाहिए, उसमें केमिकल फर्टिलाइज़र ये नहीं होना चाहिए, पेस्टिसाइड नहीं होना चाहिए। आज हम लोग उस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, सोसाइटी के माध्यम से हम लोग दे रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि पहले नहीं होता था और हम कर रहे हैं, लेकिन उसको व्यवस्थित ढंग से करने का काम, जो उसमें शिथिलता आ गई थी या उसके कारण उदासीनता आ गई थी, अब गौ पालन की तरफ लोग बढ़े हैं। और ये इसका फ़ायदा ये हुआ है कि हमारे यहाँ प्रतिदिन पचास हज़ार लीटर दूध उत्पादन बढ़ा है, हाँ रिकॉर्ड।
मैं आपसे भूपेश साहब ये सवाल पूछना चाहता हूँ। देखिए, अक्सर और अमूमन ये माना जाता है कि एक सरकार एक सरकार पाँच साल का एक विजन बना रही है, पाँच साल के हिसाब से सोच रही है। आपके हिसाब से ये कितना ज़रूरी है कि विजन पाँच साल की नहीं बीस साल की या पचास साल की हो, या कोई अगर नीति बना रही है सरकार वो पाँच साल के हिसाब से ना सोच करके अगले पचास साल, मैं तो कहूँगा सौ साल के बारे में सोचे कि उसका समाज पर क्या असर पड़ेगा।
देखिए, योजनाएं हैं तो उसके लिए तो बड़ा लक्ष्य रखना पड़ेगा, बड़ा लक्ष्य हासिल करने के लिए समय बहुत अधिक लगता है। तो उसमें आप बीस साल बाद ये करेंगे, पच्चीस साल बाद ये होगा, उसके बाद, लेकिन उस पाँच साल जो आपको टेन्योर मिला है उस पाँच साल में आप क्या करने वाले हैं। तो पंचवर्षीय योजना भी होना चाहिए और पंचवर्षीय के बाद हर साल की भी योजना हर महीने का और हर दिन का होना चाहिए और हर घंटे का होना चाहिए।
आपने अभी जो योजनाएं गिनाई हैं, इसमें से आप कौन सी ऐसी योजनाएं हैं जिनको पंचवर्षीय मानते हैं और कौन सी ऐसी योजनाएं हैं जिनका आप बड़ा दूरगामी परिणाम देखते हैं?
जी। देखिए, ये तो सैकड़ों साल से चला आ रहा है और सैकड़ों साल तक चलेगा, कभी ये खत्म होने वाली योजना नहीं है। वो
फिर तो सवाल ये होगा ना, फिर भूपेश जी ने क्या किया? जो चला आ रहा था वही चला जा रहा है।
नहीं तो लेकिन हमने उसको शुरुआत उसको शुरुआत कर दी और उस व्यवस्थित करने में आ, अभी अब उसको जैसे गौठान हमने साढ़े दस हज़ार बना दिया और आपको ताजुब होगा उसमें से आधे से अधिक गौठान वो स्वावलंबी हो चुके हैं। और मज़ेदार बात यह है कि उन स्वावलंबी गौठान में जितने सरकार पैसा देती है उससे ज़्यादा स्वावलंबी गौठान में हम पैसा नहीं देते गोबर खरीदने के लिए। और अब जो कल ही मैंने वितरण किया करीब बारह करोड़ रुपया, तो उसमें जो गोबर खरीदने का है, जो स्वावलंबी नहीं हुए हैं उस गौठान का पैसा सरकार दे रही है, लेकिन जो स्वावलंबी हो चुके हैं वो गौठान समिति दे रही है। तो उसमें यह है कि साठ चालीस का रेशियो हो गया है, अब वो लोग आगे बढ़ गए हैं और सरकार का पैसा कम लग रहा है। तो गांधी जी जो सपना था स्वावलंब समाज वो स्वावलंबी बने, तो ग्राम स्वराज की जो बात उन्होंने कही थी, तो उस दिशा में ये मजबूत कदम है कि जब गौठान हम लोगों ने बनाया तो उसमें जो पैसा जाता है, वर्मी कंपोस्ट का पैसा, वो समूह को भी जाता है और गौठान समिति को। तो उस समय बोले गौठान समिति क्यों दे रहे हैं, तो बोले हमने ये कहा कि हमको, हम सरकार में रहें या ना रहें, लेकिन ये व्यवस्था चलते रहना चाहिए। वो गांव वाले चलाएंगे, सरकार भले बंद कर दे लेकिन जनता बंद नहीं करेगी, गांव वाले बंद नहीं करेंगे, शहर वाले नहीं बंद करेंगे, क्योंकि उसको सरकार से कोई लेना देना नहीं होगा, क्योंकि ज़मीन तो आरक्षित हो गया, शेड भी बन गया और व्यवस्था हमने कर दी है। तो सरकार खरीदे ना खरीदे, समाज खरीद के व्यवस्था को चला सकती है, ये कॉन्सेप्ट रहा है।
अब बघेल साहब, एक सरकार की सफलता या विफलता का दो महत्वपूर्ण पैमाने और होते हैं, स्वास्थ्य और शिक्षा। अमूमन देखा गया है कि इन दोनों सेक्टर्स में जो बजट से खर्चा होता है वो उस तरीके का नहीं है जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय रूप से होना चाहिए कि वो जीडीपी का कितना प्रतिशत है। मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि इन दोनों क्षेत्र में एक एक करके बात करते हैं। पहले अगर आप शिक्षा के क्षेत्र में बताएं कि आप अपनी रिपोर्ट कार्ड में क्या उपलब्धि दिखाएंगे कि Bhupesh Baghel को क्लास में ए प्लस या ए मार्क्स मिले।
हाँ भाई, ये जो है वो हम लोग जब पढ़ के निकल गए थे ना, तब ये सिस्टम लागू हुआ, ए प्लस ए, नहीं तो हम लोग तो second division, third division, first division ये वाले हैं, तो इसमें हम लोग पढ़े हैं, तो उसमें परसेंटेज पता नहीं चलता ए प्लस में, ए में, बी प्लस में, है ना। सब बच्चे बोलते हैं बी प्लस है, ए प्लस है, तो उसका परसेंट कितना ये समझ नहीं आता। लेकिन शिक्षा के ऊपर में हमारा विशेष जोर रहा है। खासकर आप देखेंगे कि नक्सली घटना के कारण से जो सैकड़ों स्कूल बंद हो गए थे, उन स्कूलों को हम लोग शुरू किए और बीजापुर, दंतेवाड़ा, सुकमा, नारायणपुर जैसे करीब तीन सौ स्कूल हमने फिर से शुरू किया। मतलब जगरगुंडा जो नक्सलियों के हेड ऑफिस कहलाता है, उस जगह में साढ़े तेरह साल बाद हम लोग स्कूल शुरू किया, साढ़े तीन सौ बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं। दूसरी बात यह है कि स्कूल बिल्डिंग हर सरकार शुरू करती है, इसको सेंक्शन करते हैं, कई बार बिल्डिंग नहीं होती और बिल्डिंग है बहुत पुराने हो गए हैं। तो हमने इस समय ग्यारह सौ करोड़ रुपए का बजट रखा कि जितने भी स्कूल है, यदि जीर्ण शीर्ण हो गया है तो जीर्णोद्धार करना है, अतिरिक्त कमरे का आवश्यकता है तो नए कमरे बनाए जाए, जो भवन विहीन शाला है वहाँ भवन बनाए। तो इसमें मैं समझता हूँ कि आज तक कोई सरकार एक साथ इसके संधारण के लिए ग्यारह सौ करोड़ रुपया कभी बजट में रखा हो।
तो ये शिक्षा बजट के अलावा है, जीर्णोद्धार के लिए,
हाँ जी, हाँ, तो ग्यारह सौ करोड़। और दूसरी बात यह है कि जो ये प्राकृतिक पेंट बना रहे हैं ना, हमने ये आदेश किया है कि जितने भी शासकीय बिल्डिंग है स्कूल सहित, वो प्राकृतिक पेंट से, क्योंकि वो महिलाओं को रोजगार मिले, है ना।
हम्म, उसी से पेंट होंगे। हम्म,
अभी तक के करीब चौवन हम लोगों ने गोबर से प्राकृतिक पेंट बना रहे हैं सब चौवन जगह। तो एक तो हमारे स्कूल चाहे शहर के हो चाहे गांव हो, बहुत सुंदर रहना चाहिए, क्योंकि हम लोग विद्या मंदिर कहते हैं स्कूल को, विद्या मंदिर बोलते हैं, तो वो खराब क्यों रहे, वो भी सुंदर दिखे। तो उस दिशा में बहुत तेज़ी से काम चल रहा है। दूसरी बात यह है कि हमारे यहाँ प्रतिभा की कोई कमी नहीं, यहाँ अवसर की कमी है Chhattisgarh में। हमारे चाहे ट्राइबल हो, चाहे अनुसूचित जाति के लोग हों, चाहे ओबीसी हो, चाहे गाँव में रहने वाले हों, अवसर नहीं मिलता था। और इस कारण से हमने स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी स्कूल शुरू किया, हिंदी माध्यम से और अंग्रेजी माध्यम से, और दोनों मिला के करीब साढ़े सात सौ स्कूल हमने शुरू किया, स्वामी आत्मानंद स्कूल। और
लेकिन एक सवाल ये होता है ना भूपेश जी कि अक्सर इस तरीके के स्कूल जो हैं वो या तो बड़े शहर या कस्बों तक रह जाते हैं, गांव तक इस तरीके की शिक्षा प्रणाली नहीं जा पाती है। तो उस दिशा में इसमें से कितने स्कूल हैं जो कि गांव के बच्चों तक टारगेट कर रहे हैं?
बहुत अच्छा सवाल। आ, इसमें हमने ये किया है कि हर ब्लॉक में दो होना चाहिए, जो शुरुआत की। हमारे एक सौ छियालीस ब्लॉक है, मतलब डेढ़ सौ हुआ तो साढ़े सात सौ है, मतलब आप लगा लीजिए पाँच डेढ़ साढ़े सात, तो हर हर ब्लॉक में लगभग चार से पाँच स्कूल खुले हैं। और हमारे यहाँ कोई शहरी क्षेत्र तो है ही नहीं, बीस परसेंट आबादी शहर में है, बचत अस्सी परसेंट तो गांव में ही है। तो ग्रामीण क्षेत्र में ही स्कूल हम लोगों ने खोला, ब्लॉक मुख्यालय में भी खोला है, जिला मुख्यालय में भी खोला है। लेकिन जो आ, जो बीच बीच में जो पंद्रह बीस गाँव के जो आ, बीच में जो केंद्र है, वहाँ भी हमने स्कूल खोला है। मतलब सुकमा में भी है, बीजापुर में भी, दंतेवाड़ा, नारायणपुर, इन इलाकों में, तो बलरामपुर में भी आपको मिलेगा, कुसमी में मिलेगा, सब जगह हम लोगों ने ये स्कूल खोला है। तो इसको बराबर शहर में थोड़ा सा ज़्यादा किए क्योंकि जनसंख्या ज़्यादा है, आबादी अधिक है यहाँ, तो उस निःशुल्क हमने किया।
आबादी ज़्यादा है।
तो हुआ ये कि बहुत सारे प्राइवेट स्कूल बंद भी हो गए और उसमें गरीब बच्चे हैं, लोअर मिडिल क्लास के हैं, मिडिल क्लास के लोग हैं, वो सारे बच्चे उसमें एडमिशन लिए हैं।
हम्म।
और खुशी की बात यह है कि ड्रॉप ड्रॉप आउट बच्चों की संख्या में भारी गिरावट आई है। पहले बहुत अधिक होता था, उसके परिप्रेक्ष्य में उसमें कमी आई है। और दूसरा ये है कि गवर्नमेंट के स्कूल में एक यदि सीट है उसके विरुद्ध में दस से पंद्रह लोग आवेदन किए हैं। ये बड़ी बात है, नहीं तो प्राइवेट स्कूल में एडमिशन की मारामारी होती है। यहाँ स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी स्कूल के एडमिशन के लिए क्या राजनेता, क्या अधिकारी, क्या समाज सेवी, सबके पास आवेदन। और मैंने कह दिया कि इसमें कोई अप्रोच नहीं लगेगा। सारे विधायकों को बोले कि आपके अप्रोच से कोई एडमिशन नहीं होगा, लॉटरी सिस्टम से होगा। जितने आवेदन आए लॉटरी निकालो और उसके आधार पर फिर एडमिशन होगा।
लेकिन बघेल साहब, आपको नहीं लगता है, देखिए क्योंकि आवेदन ज़्यादा आ रहे हैं, ये एक स्कूल की कमी होने की तरफ एक इशारा करता है कि लोग ज़्यादा हैं और स्कूल कम है।
जी। जी।
इस चीज़ को आप कैसे एड्रेस करेंगे?
देखिए, अभी तक के हमारे पास करीब चार चार हज़ार हायर सेकेंडरी स्कूल है। अब उसमें साढ़े सात सौ स्कूल हमने स्वामी आत्मानंद हमने दो साल में हमने तैयार कर लिया। हमारी कोशिश है कि वो सारे जो स्कूल हैं वहाँ उस प्रकार की व्यवस्था हो, जो हिंदी में पढ़ना चाहे उसकी भी सुविधा हो, क्योंकि साढ़े तीन सौ सत्तर के आसपास हिंदी माध्यम के है और तीन सौ साढ़े तीन सौ अंग्रेजी माध्यम के, दोनों माध्यम का हमने उस प्रकार की व्यवस्था की। तो जो जिसको हिंदी माध्यम में पढ़ने चाहते हैं उसके लिए बहुत बड़ी व्यवस्था और अंग्रेजी माध्यम से पढ़े उसके लिए व्यवस्था,
कोई अगर छत्तीसगढ़ी भाषा में पढ़ना चाहे तो?
उसकी भी तैयारी हम लोग कर रहे हैं।
हाँ।
अब तो जो अंग्रेज जो छत्तीसगढ़ी भाषा में जो एमए वगैरह कर लिए हैं, तो अभी जो भर्ती चल रही है उसमें हमारी आ, बच्चे आए थे जो एमए कर रहे हैं या पीएचडी कर रहे हैं, उन्होंने कहा था कि हम लोगों की नौकरी क्या होगा, तो अंग्रेज जो छत्तीसगढ़ी भाषा में जो उन्होंने डिग्री हासिल कर ली उनको भी नौकरी सर शासकीय नौकरी में उसका प्रावधान हम लोग कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा, मैंने एक चीज़ देखी जब बात कर रहा था मैं यहाँ पर, अब जैसे एक नारा है हमर माटी हमर कलेवा हमर तिहार, ये हम लोगों की अवधी भाषा से बहुत मेल खाती है। जैसे हम लोगों क्या होता है हमार, यहाँ हमर, तो ये एक बड़ा अच्छा लगा, एक बड़ा रूहानी नाता लगता है इन भाषाओं का।
तो आप देखिए, ऐसा है कि अवधी हो, भोजपुरी हो, छत्तीसगढ़ी है और हिंदी, ये समकालीन है,
हम्म।
ये बहनें हैं, जैसे माँ बेटी के संबंध नहीं है, ये सब बहनें हैं, क्योंकि ये करीब सात सौ साल के आसपास, साढ़े छः सौ सात सौ साल के आसपास ही इन सब का विकास हुआ है।
हम्म। हम्म।
तो आप इन उनके शब्द खोजेंगे भोजपुरी के, अवधी के, तो छत्तीसगढ़ी में भी मिलता जुलता आपको मिल जाएगा।
मिलता जुलता आएगा, बिल्कुल। ये तो हमने शिक्षा की बात कर ली, अब आते हैं स्वास्थ्य की बात करते हैं।
जी।
ये भी एक बहुत ज़रूरी क्षेत्र है और इस पर अमूमन ऐसा देखा जाता है कि खर्चा सरकारों की प्राथमिकता एक होता है कहने की बात कि हमने ये कर दिया वो कर दिया, लेकिन जब बजट में आप अलॉट करते हैं तो आप देखते हैं डेढ़ परसेंट या दो परसेंट आपने बजट का अलॉट किया शिक्षा और स्वास्थ्य के लिए। स्वास्थ्य को लेकर के पिछले पाँच साल में क्या ऐसा बदलाव हुआ है आपके कार्यकाल में?
देखिए, बदलाव ये हुआ है कि सारे पद भरे हुए हैं पहली बार, जितने डॉक्टर हैं, जितने स्टाफ हैं, सब पद भरे हुए हैं, ये पहली बार हुआ। दूसरी बात, जितना वेंटिलेटर पहले थे उससे कई गुना वेंटिलेटर अब शासकीय अस्पतालों में है। अब पहले आ, आप ऑपरेशन कराने के लिए रायपुर आपको आना पड़ता था, या बस्तर के लोग हैदराबाद या विशाखापट्टनम जाते थे, अब बीजापुर में भी बड़े बड़े ऑपरेशन हो जाते हैं। आपको यदि डायलिसिस कराना है तो बलरामपुर में भी हो सकता है। जो मतलब ये है कि झारखंड के लोग और उत्तर प्रदेश के जो नज़दीक के लोग हैं वो वहाँ इलाज कराने आते हैं, उड़ीसा के लोग हमारे यहाँ इलाज कराने आते हैं, तो ये अंतर आया है। और दूसरी बात यह है कि जिला अस्पतालों को जहाँ हमने मजबूत किया, वहीं ब्लॉक स्तर के जितने अस्पताल हैं उसको मजबूत किया, नए हॉस्पिटल हमने खोले। और सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में और आदिवासी अंचलों में ये परंपरा रही कि आदमी भले इलाज कराने ना जाए, लेकिन हाट बाजार जरूर जाते हैं, बाजार जरूर जाएगा, साप्ताहिक बाजार है, वहाँ पहुँचते हैं। शहर में भी सारी सुविधा होने के बाद भी शनिचरी बाजार मिल जाएगा, मंगलवारी बाजार मिल जाएगा शहरों में। वो परंपरा जो ग्रामीण क्षेत्र चला आ रहा है वो आज भी शहर के लोग भी उसको, वो भले माल जाएंगे लेकिन जब शनिचरी बाजार है वहाँ जरूर जाएंगे खरीदने। तो उस परंपरा को आज भी लोग निर्वहन करते हैं। तो खासकर आदिवासी अंचलों में होता ये है कि जितना लघु उन पर संग्रहण किए रहते हैं, जो तो ज़रूरत के मतलब उसको बेचना होता है तो जो उसको फिर आप आ, ले जाएंगे मार्केट में, पहले उसको बेचेंगे, फिर जो पैसा आएगा उसे खरीदी करेंगे। तो ये परंपरा है हमारे यहाँ। तो उसमें इलाज कराने जाएगा नहीं, चलो इलाज कराना है तो हॉस्पिटल चला जाऊँ, वो नहीं करेगा, लेकिन बाजार जरूर जाएगा। तो हमने क्या किया कि हाट बाजार क्लिनिक योजना, बाजारों में ही गाड़ी रहेगी, मेडिकल मोबाइल यूनिट, वो हर साप्ताहिक बाजार में पहुंचेगा और लगभग 1800 हमारे यूनिट इस प्रकार से हैं जो अलग-अलग बाजारों में जाते हैं। और अभी तक के शहर और ग्रामीण क्षेत्र मिला के करीब एक करोड़ से अधिक लोगों का इलाज हम कर चुके हैं। हमारी जनसंख्या तीन करोड़ की है, लेकिन एक करोड़ के लोग हो सकता है उसमें रिपीटेशन हो, लेकिन उसका लाभ उठा चुके हैं। और उसमें इलाज भी मुफ्त में, दस प्रकार की जांच भी होगा और दवाई भी मुफ्त में दी जाती है। तो इसका लाभ लोग गांव में भी उठा रहे हैं और शहर में भी हमारे आ, मेडिकल मोबाइल यूनिट जो है श्रम विभाग के द्वारा वो संचालित हो रहा है। तो उसमें भी हर वार्ड में निश्चित रहता है, इस दिन आएंगे, इतने समय आएगा, तो उस समय वो गाड़ी पहुंचती है। शहर में तो हम लोग महिलाओं के लिए अलग गाड़ी, दाई दीदी क्लिनिक योजना, जिसमें सारे स्टाफ महिलाएं होंगी। तो महिलाएं संकोची होती हैं, कई बार अपने बहुत सारी बीमारियों के बारे में जो मेल डॉक्टर है उसके पास नहीं रख पाते, तो वहाँ सब महिला डॉक्टर रख दिए हैं, महिला स्टाफ रहेगी तो वो अपनी बात वो खुल के रखती हैं, तो उसका भी बहुत लाभ लोग उठा रहे हैं। तो ग्रामीण क्षेत्र में उसके बाद जो स्वास्थ्य में हम लोगों ने अभियान चलाया, जैसे मलेरिया मुक्त बस्तर हमने शुरुआत की, प्रत्येक घर में जाके प्रत्येक व्यक्ति का हम लोगों ने मलेरिया का जांच किया और पहले चार दशमलव नौ चार दशमलव सात दो परसेंट था जो मलेरिया परजीवी का, अब वो घट के दशमलव सात परसेंट हो गया है।
एक सवाल मेरे मन में आ रहा है बघेल साहब, और वो ये है कि, और मैं उम्मीद करता हूँ आप एकदम दिल पे हाथ रख के और पूरी सत्यता के साथ इसका जवाब देंगे।
तो अभी तक क्या बोल सकता मैं?
<laughs> कितनी ज़रूरत महसूस हुई आपको स्वास्थ्य पर ये सब करने की कोविड के बाद? क्योंकि अक्सर ये होता है कि हाँ हम स्वास्थ्य के लिए ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, लेकिन फिर कोविड ने पूरे देश को झकझोर करके रखा और एकदम से लोगों को ये ज़रूरत महसूस कराई कि हमको ये सुविधाएं या ये सब तरीके भी ठीक रखने हैं।
देखिए संकेत जी, आपको याद होगा जब मुख्यमंत्री बनने के बाद दिल्ली में गया था तो सारे पत्रकारों के एक ही सवाल था कि Chhattisgarh की सबसे सम, बड़ी समस्या क्या है। यदि पुराने इंटरव्यू को आप निकाल के देखेंगे तो मेरा मेरा जवाब ये था कि नक्सलियों से बड़ी समस्या हमारे यहाँ कुपोषण है, हमारे यहाँ मलेरिया की बीमारी है, इससे लड़ाई हमको लड़नी है, अशिक्षा है उससे लड़ाई लड़नी है। और उस समय से हाट बाजार क्लिनिक योजना ये कोरोना के बाद शुरू नहीं हुआ, बल्कि कोरोना से लड़ाई लड़ने हमको सब उसको सहायता मिली उससे, जो हाट बाजार क्लिनिक योजना है, मेडिकल मोबाइल यूनिट। लेकिन ये है कि कोरोना के बाद से ये हुआ कि सरकार तो जागी, जनता ज़्यादा जागरूक हो गए हैं, अपने स्वास्थ्य के प्रति ज़्यादा सचेत हो गए हैं। वो बराबर वो वर्कआउट भी करने लगे हैं, थोड़ा समय समय पे बीपी या शुगर चेक कराने लगे हैं, तो जनता में ज़्यादा अवेयरनेस आया है। क्योंकि ऑक्सीजन की कीमत तब लोग समझें जब कोरोना आया, जब दिल्ली में लोग ऑक्सीजन के लिए तड़पते हम लोगों ने देखा। लेकिन Chhattisgarh ने ऑक्सीजन के, Chhattisgarh में कोई ऑक्सीजन की कमी नहीं, बल्कि देश के अन्य राज्यों को भी ऑक्सीजन सप्लाई करने का काम हमने Chhattisgarh से हुआ है।
सप्लाई किया जी, बिल्कुल
तो कोरोना के बाद से निश्चित रूप से आम जनता में ये जागरूकता आई है कि स्वास्थ्य बहुत उसके प्रति हम लोगों को ज़्यादा जागरूक होना चाहिए।
जी। अब हाँ, आपने अभी चाहे शिक्षा हो चाहे स्वास्थ्य हो, इसमें आपने नक्सल प्रभावित इलाकों का जिक्र बार बार किया। जाहिर सी बात है वो पिछड़े इलाके थे तो वहाँ पर काम ज़्यादा करने की उम्मीद थी और ऐसी उम्मीद जताई भी जा रही थी। अब नक्सल नक्सल प्रभावित इलाकों के बारे में बात करते हैं। पिछले इंटरव्यूज़ में आपने कई बार बोला कि नक्सल हादसे जो हैं वो हिंसा कम हुई है Chhattisgarh में, लेकिन फिर भी आप ये नहीं मानते हैं कि एक भी ऐसी हिंसा हो जाए तो एक भी बहुत ज़्यादा है, किसी की भी जान को क्षति पहुंचे। अब आप हाल फिलहाल का वो हादसा देखें जिसमें सड़क किनारे बैठ करके और पेड़ के नीचे तार छुआ करके उन्होंने सड़क उड़ा दी।
दस लोगों को मारा।
बिल्कुल। ऐसे में आप किस तरीके से देखते हैं अब तक के जो कदम उठाए हैं, केंद्र से आपका जो कोऑर्डिनेशन है उसको, इसमें क्या सुधार आया है? और एक एक और बहुत महत्वपूर्ण और बड़ा सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या Bhupesh Baghel Chhattisgarh को नक्सल मुक्त देखते हैं?
पहली बात तो यह है कि नक्सल घटना हुई है और उसमें आ, कोई इनकार नहीं है। अभी जो अनंतपुर जो घाटी में जो घटना घटी है, उस रास्ते में पहले जा ही नहीं सकते थे लोग, उस सड़क में जाने की कल्पना ही नहीं कर सकते थे। अब धड़ल्ले से आवागमन हो रहा है, लेकिन एक काल था जिसके माध्यम से वो उसमें फंस गए और वो पक्की सड़क में ही ये घटना घटी और जिसके कारण हम दस नौ जवान और एक नागरिक को हमने खोया। लेकिन पहले और अब में अंतर ये आया है कि अब नक्सलियों को घेर के हम लड़ाई कर रहे हैं। पहले नहीं तो कैंपों में हमला होता था, अब जितने भी आप निकाल के देख लें, कैंपों में हमला हो गया, ये रानी बोदली में हो गया, ताड़मेटला में हो गया, तो यहाँ हो गया, वो, वो सारी जानकारी आती थी कि यहाँ तो थाने में, गिदम में थाने में हमला हो गया था। तो इस प्रकार घटनाएं होती थी। अब ये होता है कि ये हम उनके मान में जा रहे हैं और वहाँ घेर के हम लड़ाई कर रहे हैं, उसमें दोनों तरफ नुकसान तो संभावना तो दोनों तरफ की होती है, तो उसके कारण से ये घटनाएं घटी। दूसरी बात यह है कि पहले ग्रामीण जो है वो सरकार का विश्वास, सरकार विश्वास खो चुकी थी बस्तर के लोगों को, क्योंकि ज़मीन भी छीन रहे थे, उसके पानी में भी कब्जा हो रहा है और उनको लगता था कि हमें लघु उपज के कीमत नहीं मिल रहा है और वो शिक्षा से दूर हो रहे हैं, सारी सुविधाओं से दूर हो रहे हैं। और जवानों के भी दृष्टिकोण ये था कि एक कैंप से निकलते थे लोग, समझ जो भी मिले तो उसको नक्सली समझते थे। तो ये हो गया था कि हाँ, एक अविश्वास का माहौल है।
अविश्वास का माहौल।
तो सबसे बड़ा परिवर्तन यह आया कि हमने विश्वास जीतने पहले कोशिश की, उसमें लोहांडीगुड़ा में जो ज़मीन वापसी हम लोग किया, मतलब जो कानून बनने के बाद भारत सरकार ने कानून बनाया, उसके बाद पहली बार है तो आदिवासियों की ज़मीन वापस किया गया। सत्रह सौ किसानों के बयालीस सौ एकड़ ज़मीन हमने वापस की। उसके बाद फॉरेस्ट राइट एक्ट के तहत पट्टा देना, सामुदायिक पट्टा देना, मतलब सामुदायिक में तो करीब चार हज़ार सामुदायिक अधिमान्यता पत्र हमने जारी किया, उसमें करीब अट्ठारह लाख हेक्टेयर ज़मीन हमने आ, उन गाँव वालों को दिया है। इसके पहले कभी नहीं हुआ था, देश में भी इतनी बड़ी संख्या में कहीं नहीं हुआ है जो हमने किया है। और लघु उपज की खरीदी चार हज़ार प्रति मानक बोरा की दर से तेंदू पत्ता, ऋण माफी अट्ठाईस सौ रुपये में खरीदी, और सबसे ज़्यादा मिलेट्स का उत्पादन उसी एरिया में होता है जहाँ वनांचल में ही, चाहे वो राजनांदगांव के इलाका करें, चाहे गरियाबंद का हो, चाहे बस्तर हो, चाहे सरगुजा हो, तो ये जो वनांचल में रहने वाले वही मिलेट्स ज़्यादा उत्पादन करते हैं। जैसे कोदो है, कोदो कूट के भारत सरकार ने समर्थन मूल्य घोषित नहीं किया, और मैंने पत्राचार भी किया, नीति आयोग में भी मैंने बात की, लेकिन उसका समर्थन मूल्य घोषित नहीं, हमने सर घोषित किया। तो इकतीस सौ रुपया प्रति क्विंटल के हिसाब से खरीदी घोषणा की, जबकि सत्रह पंद्रह सौ सत्रह सौ रुपये में बेचते थे। तो धीरे धीरे वो रकबा घटते जा रहा था मिलेट्स का। हमने जैसे इकतीस सौ रुपये घोषणा की और खरीदी की व्यवस्था की, तो पहले साल हम लोगों ने खरीदा पचपन हज़ार मीट्रिक टन, दूसरे साल वो घट गया, छत्तीस हज़ार हो गया। अधिकारी डरे हुए थे इस मिलेट्स का हम लोग करेंगे क्या। तो भारत का सबसे बड़ा मिलेट्स प्लांट हमारे यहाँ लगा है, नथिया नावा गाँव कांकेर जिला में। वहाँ बाईस प्रकार के प्रोडक्ट है मिलेट्स है। और रकबा पहले उनहत्तर हज़ार हेक्टेयर था, अब वो बढ़ के एक लाख उनहत्तर हज़ार हेक्टेयर हो गया। मैं बोला रकबा जब बढ़ गया है तो खरीदी कम क्यों हुई? तो बताया गया कि जैसे आपने समर्थन मूल्य घोषित किया, व्यापारी उससे ज़्यादा कीमत में घर से जाकर उठा के लेकर आ रहे हैं, तो इस कारण से हमारी जो खरीदी है वो कम हुई है। जैसे महुआ है, महुआ तो पिछले सरकार में दो रुपये किलो में बिक बिक रहा था, हमने समर्थन भारत सरकार ने सत्रह रुपये किया, हमारी सरकार ने उसे इकतीस रुपये किया। अब स्थिति है कि चालीस पचास रुपये तक के बिक रहा है। और थोड़ा सा उसमें संग्रहण में थोड़ा सा हमने नवीनीकरण किया तो इंग्लैंड में एक सौ सोलह रुपये हम खरीद के ले गए महुआ को, जो यहाँ दो रुपये में बिक रहा था आज एक सौ सोलह रुपये में बिक रहा है। तो ये परिवर्तन आया।
तो आपको लगता है ये सारी चीज़ें जो हैं नक्सल प्रभावित इलाकों में नक्सलियों के प्रति हमदर्दी को कम करती हैं, एक विश्वास जगाती हैं, और आर्थिक रूप से जब आप ऊपर जाएंगे तो इस तरीके की गतिविधियां अपने आप ही वो लोग हाशिए पे आ जाएंगे।
केवल आर्थिक नहीं, केवल आर्थिक नहीं, शैक्षणिक भी हमने किया, स्वास्थ्य की दिशा में काम किया, और उसके बाद उसे संस्कृति, जो आदिवासी की जो देवगुड़ी है, पेनगुड़ी है, और माता गुड़ी है, माता देवाला है, और हमारा गोटुल है।
हम्म।
गोटुल का नाम ज़्यादा आपने सुना होगा क्योंकि वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बड़ा चर्चित रहा है।
हम्म।
तो गोटुल का भी निर्माण नारायणपुर, ओरछा और अबूझमाड़, इस इलाके में निर्माण हम लोगों ने किया। और जहाँ जहाँ भी गोटुल की परंपरा रही है, कुछ कोंडागांव जिला में है, कुछ नारायणपुर में है, कुछ कांकेर में है, तो उन जिलों में इसकी शुरुआत हमने की। और थोड़ा बहुत नहीं, अकेले बस्तर में करीब 2400 हमने देवगुड़ियाँ बनाई। तो वो जो और उसकी जो संस्कृति को सहेजने के लिए बादल एक आसना में, जगदलपुर से सात किलोमीटर दूर में आसना में, वहाँ बादल हमने मतलब बस्तर आर्ट डांस कल्चर उसका एक संस्था हमने खोली, जिसमें उसके जो जिसके नृत्य है, संगीत है, उस सबको सहेजने का काम, उसकी भाषा बोली, क्योंकि वहाँ तो बस्तर में थोड़े थोड़े दूर में जाकर आप देखेंगे तो उसकी बोलियाँ बदल जाती है, है ना।
हम्म।
गोड़ी है, हल्बी है, भतरा है, मुरिया है, मारिया है, तो वो अलग अलग बोलियाँ हैं, उसको सबको सहेजने का काम किया।
हम्म।
तो लगा कि ये मतलब शैक्षणिक, आर्थिक, राजनीतिक, और पहली बार तो ये हुआ कि बस्तर बस्तर में सभी पंचायतों में चुनाव हुआ, नहीं तो इसके पहले तो काला झंडा लग जाता था, कोई मतदान, कोई फार्म नहीं भरता तो चुनाव कहाँ से होगा, और ऐसा कोई पंचायत नहीं जहाँ चुनाव ना हुआ हो।
हम्म। हम्म, हम्म। तो मुख्य धारा में लोगों को जी बिल्कुल।
मुख्य धारा में लौटे, ये इन सब कारणों से अब लौटे हैं।
आखिरी सवाल जो है वो हम रखते हैं खेल से जुड़ा हुआ।
हाँ।
Chhattisgarh ओलंपिक्स के बारे में बहुत कुछ सुनने को मिला है, बहुत बातचीत हुई, हमने देखा भी। पिछली बार जब हुआ था तो 26 लाख लोग, ये एक बहुत बड़ी संख्या है।
जी।
क्योंकि खेल की बात हो रही है, बघेल साहब, पिछली बार तो जेब से एक लट्टू निकाल के मैंने आपको दिया था और आपने उसको गजब घुमाया, फिर ऐसे हाथ पे भी ले लिया। इस बार एक छोटी सी चुनौती और है और खेल से ही जुड़ी हुई है। मैं चाहता हूं कि वो मंच पर आ जाए और, और मेरी आपसे गुजारिश ये रहेगी कि अगर आप मुझे भी सिखा दें।
गेड़ी चढ़ना,
हाँ।
लाओ भाई गेड़ी लाओ,
<laughs> ये, ये उतार देंगे, हाँ, यहाँ, यहाँ करेंगे, इधर, कि ये जो छत्तीसगढ़ी खेल हैं इसके बारे में अगर आप ये बताएं।
तो तो जूते वगैरह सब उतारने पड़ेंगे। ठीक है, तो छब्बीस लाख जी। देखिए ये गेड़ी है, ये हरेली के दिन इसकी शुरुआत होती है।
हाँ।
दूसरा ये है कि जैसे गांव में गलियों में कीचड़ हो जाता है तो गेड़ी पे चढ़ लो तो आपका पैर नहीं भीगेगा, कीचड़ नहीं लगेगा, तो खेल का खेल भी है और दूसरा यातायात की सुविधा है, मनोरंजन भी है, गेड़ी दौड़ भी होता है।
हम्म। हम्म। हाँ। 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 <laughs> हाँ, हाँ।
तो प्रकृति से जुड़ा हुआ बहुत सारे जुड़े हुए बहुत सारी चीज़ें होती है जो इसमें समाहित है।
हाँ। बिल्कुल।
तो इसलिए हमने हर वर्ग के लोगों के लिए 18 से कम, 40 से कम और उसके बाद 60 से कम, उससे अधिक 3-4 वर्गों में बांट दिया है।
हम्म। हम्म।
तो बच्चे से लेके बड़े बुजुर्ग तक के खेल में हिस्सा ले रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और 13-14 प्रकार के खेल हैं जो हमारे Chhattisgarh में खेले जाते हैं, उसका आयोजन किया गया है और उसमें 26 लाख लोग उसमें शामिल हुए थे बड़ा उत्साह से।
हम्म। हम्म।
इस साल भी हमने शुरुआत कर दी है।
हाँ।
और गेड़ी तो मैं चढ़ता हूँ, आपने वीडियो देखा होगा।
बिल्कुल देखा है। इसी वजह से मैं चाहता हूं कि अगर आपकी इजाज़त हो आप मुझे भी सिखा दें, मैं भी ज़रा चढ़ लूं।
चलो जूते खोलने पड़ेंगे, सॉक्स भी निकालने पड़ेंगे।
सॉक्स भी निकालना पड़ेगा।
हाँ तो फंसाओ कैसे, अंगूठे के बीच में फंसाना पड़ेगा।
अच्छा। <laughs> हाँ।
लाओ भाई, ऐसी लाना भाई, तुम कहाँ चढ़ रहे हो यार, इधर लाओ, तुम चढ़ने की कोशिश मत करो, इधर लाओ।
हाँ। <laughs> इधर यहाँ आ जाते हैं नीचे।
हम्म।
पहले आपको चढ़ाऊं कि मैं चढ़ के बताऊं?
आप चढ़ के बताएं।
अच्छा, थोड़ा सा इसको ऐसा नहीं रखना है ना।
हाँ, अगर बहुत कठिन लगा तो फिर मैं आइडिया ड्रॉप कर दूंगा।
हाँ, ये थोड़ा सा इसको फैला के रखें सबसे पहला सर, और उसके बाद एक पैर ये और ये जो अंगूठा है और पहले उंगली, इसमें इस बांस को फंसा के रखना है, है ना, ताकि पकड़ बनी रहे, है ना।
हाँ। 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 वो, हाँ। ठीक है, हाँ। हाँ।
इसको अब थोड़ा सा संतुलन बनाना है तो सबसे मतलब ज़रूरी क्या है जीवन में?
हाँ। हाँ। हाँ, संतुलन।
संतुलन ही।
हाँ।
हाँ, बिना संतुलन के जीवन गड़बड़ा जाता है।
<laughs> हाँ हाँ।
अब सिखाते चक्कर में गड़बड़ तो नहीं हो जाएगा।
हाँ, वाह, बहुत खूब, बहुत खूब।
ये लीजिए। अच्छा, इसमें डांस भी करते हैं, इसमें दौड़ भी लगाते हैं, डांस भी करते हैं, है ना।
हाँ हाँ हाँ, और ये Chhattisgarh ओलंपिक्स का हिस्सा है।
अब वो हाँ,
अरे वाह,
अब चलिए मैं आपको चढ़ाता हूँ।
बहुत खूब। <laughs> मेरे मे, मेरे ख्याल से मैं ड्रॉप कर देता हूँ आइडिया।
पकड़ के क्या मैं पकड़ा हूँ?
<laughs> हाँ हाँ, ऐसे, हाँ
हाँ चलिए, एक पैर फंसा, हाँ ग्रिप अच्छा होना चाहिए, है ना।
हाँ हाँ, हम्म,
हाँ चलिए, अब दूसरा ये, हाँ अब एक, अब बैलेंस करिए।
हाँ, अब <laughs> हाँ
अब चलिए थोड़ा एक पैर उठाइए। हाँ
हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार।
हाँ हो गया है?
<laughs> हाँ, छत्तीस Chhattisgarh ओलंपिक्स में मैं भी भाग ले लेता हूँ।
हाँ
<laughs> हाँ हाँ।
हाँ, अभी ओलंपिक चला, उसमें भाग ले सकता है।
<laughs> हाँ।
इनके बाल तो पके नहीं है यार, ये धूप में सफ़ेद किया है।
<laughs> Bhupesh Baghel जी, आप यहाँ पर आए, आपने गेड़ी चढ़ी, हमको सिखाया भी, और राज्य में पिछले पाँच साल में आप अपनी जो उपलब्धियां मानते हैं आपने वो भी बताई। जनता के द्वार में अभी आप जाने वाले हैं। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ आखिरी में, पाँच साल के आपके कार्यकाल के बारे में आप जनता से क्या उम्मीद रखते हैं? आपको लगता है कि इतना आप जनविश्वास जीत चुके हैं कि वो एक बार फिर, फिर एक बार जो नारा होता है, हम्म,
आ, मैं तो यही कहूँगा कि पाँच सालों में कठिन दौर भी रहा कोरोना का, उससे समय उसके बाद भी Congress की सरकार जनता के साथ खड़ी रही उस दुख दर्द में, और Chhattisgarh के जनता के जीवन को ऊपर उठाने में आ, योगदान जो दिया है, और जो हमारे बड़े बुजुर्ग जो सपना देखे थे Chhattisgarh के बारे में, उसको यदि हम साकार करने में यदि थोड़े कदम चल पाए हैं तो निश्चित रूप से मैं विश्वास करता हूं कि Chhattisgarh जनता हमको दोबारा जितनी बहुमत है उससे अधिक बहुमत से हमको जिताएगी।
ये आपका विश्वास है।
जी।
जी। Bhupesh Baghel जी।